सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी वीडियो का लिंक सबसे पहले आप तक पहुंच सके और ज्योतिष संबंधी सभी जानकारियाँ आपको मिलती रहे।
दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज हम बात करेंगे शनि के कुंभ राशि में प्रवेश के बारे में, क्योंकि शनि ग्रह जो है कुंभ राशि में प्रवेश कर रहे हैं 17 जनवरी 2023 को शाम को छः बजकर दो मिनट पर। तो शनि जब कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे तो कुंभ राशि वालों के लिए यह क्या परिणाम देंगे, आज हम इसी बारे में चर्चा करेंगे। क्योंकि शनि की मूल त्रिकोण राशि कुंभ राशि और शनि ग्रह जो है 30 साल बाद आ रहे हैं। शनि को जो पापी ग्रह की संज्ञा मिली हुई है, तो कम से कम शनि जब किसी राशि में आते हैं तो ढाई वर्ष एक राशि में गोचर करते हैं। शनि ग्रह जो है सबसे धीमी गति से चलने वाला एक ग्रह है। ढाई वर्ष यानी कि तीस माह तक शनि एक ही राशि में गोचर करता है। तो इससे पहले शनि पिछले ढाई साल से लगभग मकर राशि में ही गोचर कर रहे थे, अब कुंभ राशि में आ रहे हैं। और कुंभ राशि में जब शनि प्रवेश करेंगे तो 29 मार्च 2025 तक इसी राशि में चले गए। हालांकि शनि जो है पापी ग्रह है, बीच बीच में मार्गी और वक्री होता रहता है। वक्री का अर्थ होता है उल्टी गति से चलना और मार्गी का सीधी गति से। शनि का जब कुंभ राशि में प्रवेश होगा तो उसके बाद मकर राशि, कुंभ राशि और मीन राशि तीनों पर जो है साढ़े साती का असर रहेगा और कर्क और वृश्चिक राशि पर जो है शनि की ढैया का प्रभाव रहेगा। तो कुंभ राशि पर जो है मध्यम साढ़े साती रहेगी और मध्यम साढ़े साती जो है छाती पर होती है। तो शनि इस समय आपके पहले घर में ही रहेगा, तो कुंभ राशि वालों के लिए जो है शनि बहुत अच्छा फल करेगा, क्योंकि शनि कुंभ राशि में ही आ रहा है। क्योंकि मकर और कुंभ राशि के स्वामी है शनि ग्रह, मेष राशि में उच्च, मेष राशि में नीच के और तुला राशि में उच्च के होते हैं। तो तुला राशि वालों के लिए इनका परिणाम बड़ा अच्छा होता है और मकर कुंभ राशि वालों के भी लिए शनि बहुत लाभकारी कहे गए हैं। तो कुंभ लगन और कुंभ राशि के लिए शनि जो है बहुत अच्छे रहेंगे। इस समय जो है बारहवें के और पहले घर के स्वामी बनेंगे शनि, और शनि लगन में ही विराजमान रहेंगे आपके। और जब कुंभ राशि वालों के लिए शनि लगन में रहेंगे, पहले घर में ही रहेंगे, तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग पोजीशन में रहेंगे। इस समय तो आपका आत्मविश्वास बड़ा मजबूत रहेगा, साथ ही जो निर्णय लेने की आपकी क्षमता है, यानी कहीं किसी चीज़ का निर्णय ले रहे हैं, कोई फैसले कर रहे हैं या कोई व्यापार में निर्णय ले रहे हैं, तो ये आपके लिए बड़ा उत्तम रहेगा। यानी कि आपकी सोचने समझने की क्षमता बहुत मजबूत रहेगी इस समय, आत्मविश्वास अधिक रहेगा, कोई भी कार्य जो है आप पूरी आत्मविश्वास साथ कर पाएंगे।
इसके बाद क्योंकि शनि जो यहाँ है आपका देख रहा है, साथ ही शनि की तीन दृष्टि भी है, एक तो तीसरी दृष्टि और सातवीं और दसवीं, इनकी बात करेंगे हम तो शनि जब तीसरी दृष्टि आपके डाल रहे हैं तो तीसरी दृष्टि में जो है राहु पर पड़ेगी, जो कि नीच का होकर शनि राहु ग्रह को देख रहा है। इस समय हालांकि कुछ पराक्रम में कमी आपके आ सकती है, यानी कि भाग दौड़ आपको अधिक करनी पड़ेगी क्योंकि शनि नीच की दृष्टि डाल रहा है। और लेकिन ये कार्य क्षेत्र में आपको सफलता जरूर दिलाएगा क्योंकि शनि अपनी राशि में है और अपने मित्र राहु को देख रहा है दृष्टि से, तो इस समय जो है आपको सफलता मिलेगी, भाग दौड़ आपकी अधिक रहेगी और इस समय जो है आप थकावट महसूस कर सकते हैं। मगर इस समय जो है आपके छोटे भाई बहन से आपका विवाद हो सकता है और आपको जो है इस समय शरीर से भी कोई दिक्कत हो सकती है और इस समय हो सकता है आपके सीधे हाथ की तरफ या कंधे में कुछ दर्द की शिकायत रह सकती है। इसके बाद हम बात करेंगे शनि की सातवीं दृष्टि के बारे में। शनि की जो सातवीं दृष्टि आपके जीवन साथी वाले स्थान पर पड़ रही है। शनि की ये सातवीं दृष्टि इस समय जो है यदि आपका कोई विवाह आदि की दिक्कतें आ रही थी, कहीं विवाह की बात नहीं बन रही थी, तो शादी ब्याह के लिए ये समय अच्छा रहेगा। इस समय कहीं रिश्ता आ रहा है तो पक्का हो जाएगा और शादी की यदि बात चल रही है तो वो फाइनल हो जाएगी। हालांकि साझेदारों से आपका धोखा मिल सकता है। व्यापार में कहीं साझेदारी कर रहे हैं, कहीं भी आप साझेदार से जुड़े हुए हैं किसी भी रूप में, व्यवसायिक रूप में साझेदारी आप करते हैं तो वहाँ पे आपको थोड़ा सा धोखा मिल सकता है, साझेदार आपके साथ धोखा कर सकते हैं, तो थोड़ा सा ध्यान रखने की आपको आवश्यकता है, सावधान रहें। शनि के इस गोचर में जो है कहीं भी साझेदारी शुरू ना करें क्योंकि शनि दो ढाई साल तक इस राशि में गोचर करेगा, तो इस समय साझेदारी आपके लिए उत्तम नहीं रहेगी। इसके बाद हम बात करेंगे शनि की दसवीं दृष्टि के बारे में, क्योंकि दसवीं दृष्टि जो है आपके कार्य क्षेत्र पर पड़ रही है, तो कार्य क्षेत्र में कुछ दिक्कतें आपको आ सकती हैं। यानी कि इस समय एक तो आपके पिता के साथ आपका विवाद हो सकता है, पिता से आपको उतना लाभ नहीं मिलेगा जितनी आप अपेक्षा रखते हैं। साथ ही पिता से संबंध कुछ खराब आपके हो सकते हैं। नौकरी व्यवसाय में थोड़े धक्के आपको खाने पड़ पड़ सकते हैं, यानी कि इस समय काफ़ी चक्कर काटने पड़ सकते हैं आपको। और नौकरी में भी थोड़ी दिक्कत आपको रहेगी, कहीं स्थान परिवर्तन हो सकता है, जगह बदलनी आपको पड़ सकती है। हो सकता है कहीं नई जगह जाओ तो वहाँ पे आपकी उम्मीद के मुताबिक काम ना हो। व्यवसाय में भी इस समय घाटा हो सकता है, तो कहीं भी कार्य करते समय सोच समझ कर ही कदम बढ़ाएं। इन्वेस्ट कर रहे हैं कहीं पैसा तो थोड़ा सा ध्यान रखें। हालांकि धन संचय के लिए ये समय अच्छा है क्योंकि बृहस्पति इस समय आपके धन स्थान में अपनी राशि में रहेगा, तो धन संचय के लिए ये समय बहुत उत्तम रहेगा।
पैसा आपका इकट्ठा होता रहेगा, धन संचय होगा और बड़ों से भी जो है पूर्ण रूप से सपोर्ट आपको प्राप्त होगा। हालांकि इस समय जो है एक दो विदेश यात्रा करने का मौका आपको मिल सकता है, व्यापारिक सिलसिले में कोई यात्रा करने कर सकते हैं। और शिक्षा की बात करें तो शिक्षा का क्षेत्र आपका बड़ा स्ट्रॉन्ग है। इस समय जो पढ़ाई करने वाले स्टूडेंट हैं उनके लिए ये समय अच्छा रहेगा, अनुकूल रहेगा। कहीं आप प्रतियोगिता परीक्षा दे रहे हैं, कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो उसमें भी जो है आपका सही रहेगा, यानी कि एग्ज़ाम में आप पास हो गए, अच्छे नंबर आ सकते हैं और ये जो है समय आपका अनुकूल रहेगा पढ़ाई के हिसाब से। शिक्षा क्षेत्र आपका ठीक है। और बात करें आपके जो इस समय शेयर बाज़ार में भी आपको फ़ायदा हो सकता है, सट्टे लॉटरी से भी आपको कुछ पैसे कमा सकते हैं और संतान पक्ष आपको जो है इस समय मजबूत रहेगा। भूमि भवन वाहन आदि का सुख जो है आपको प्राप्त होगा। इस समय कोई नया वाहन खरीदने के लिए सोच रहे हैं तो नए वाहन आप परचेज़ कर सकते हैं, नए वाहन की भी जो है दिक्कत नहीं रहेगी। इस समय कोई नया वाहन आप ले सकते हैं। भूमि भवन प्लाट यदि खरीदना चाहते हैं तो इन सब चीज़ों के लिए भी समय बहुत अनुकूल है। और बात आपके भाग्य की करें तो भाग्य आपका स्ट्रॉन्ग रहेगा। केतु आपके तुला राशि में है, भाग्य स्थान में है, तो भाग्य आपका बड़ा स्ट्रॉन्ग रहेगा। इस समय भाग्य उन्नति का समय है आपका। कोई कार्य क्षेत्र में सफलता मिल सकती है, क्योंकि पिछले दो दो ढाई साल से आपको जो दिक्कत आ रही थी तो वो अब दिक्कतें ख़त्म हो जाएगी। काफ़ी सारा धन आपका खर्च हुआ है, यानी रुपया पैसा काफ़ी लगा है आने जाने में, और इससे पहले आपको बीमारी थी, दिक्कत रही, तो वो सब जो है परेशानियाँ समाप्त होगी। भाग्य उन्नति समय इस समय धर्म से जुड़े रहेंगे, धार्मिक कार्य आप करते रहेंगे और आपका जो धार्मिक कार्यों में मन लगा रहेगा। इस समय जो है वाणी आपकी मधुर रहेगी, परिवार में सौहार्द बना रहेगा, परिवार में कोई मंगल आयोजन भी हो सकता है, यानी कि मंगल कृत्य हो सकता है आपके परिवार में। तो ये था कुंभ राशि का राशिफल जो आज आपने जाना। हमारी और वीडियो आगे भी आप लोगों के लिए ऐसी आती रहेगी। आप हमारी वीडियो को लाइक करें और उसको शेयर भी कर दें ताकि और लोग भी इससे जुड़ी हुई जानकारी ले लें। और यदि कोई बात आप हमसे पूछना चाहते हैं तो हमारे दिए हुए MOBILE NUMBER पर आप संपर्क कर सकते हैं। सभी जानकारी आपको विस्तार से दी जाएगी। धन्यवाद।